हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Study Foundation यूट्यूब चैनल पे। गुवाहाटी यूनिवर्सिटी का जो बीएड का एंट्रेंस एग्जाम है 15 नवंबर को, उसको ध्यान में रखते हुए हम लोग इंडियन पॉलिटी का क्लास स्टार्ट किए हैं और उस क्लास में आज हम लोग डिस्कस करेंगे फंडामेंटल राइट्स के बारे में। बाकी का क्लास का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर जाके देख सकेंगे। तो आइए आज का क्लास को शुरू करते हैं। तो आइए डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं और आज का क्लास के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे फंडामेंटल राइट के बारे में। ये जो है पार्ट नंबर थ्री में दिया हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में और आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर थर्टी फाइव में आपको मिलेगा फंडामेंटल राइट्स। तो आपको दोनों याद रखना है। फंडामेंटल राइट का कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया था? यूएसए से लिया गया था। एट प्रेजेंट में फंडामेंटल राइट कितना है? छः है। जब संविधान लिखा गया था उस समय कितना था? सात था, लेकिन एक रिमूव किया गया है। उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला जो फंडामेंटल राइट है उसका नाम है right to equality. Right to equality सबसे पहला है। उसके बाद जो नेक्स्ट है उसका नाम है राइट टू फ्रीडम। उसके बाद जो नेक्स्ट है उसका नाम है राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन। उसके बाद नेक्स्ट जो है उसका नाम है right to freedom of religions, ठीक है। इसका जो नेक्स्ट है उसका नाम है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट। उसके बाद जो नेक्स्ट है उसका नाम है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। तो आइए इसको हम लोग वन बाय वन डिस्कशन करते हैं। राइट टू इक्वलिटी आपको आर्टिकल नंबर 14 से 18 में दिया हुआ है। उसके बाद राइट टू फ्रीडम 19 से लेकर 22, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद उसके बाद जो नेक्स्ट है राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन 23, 24 आर्टिकल में आपको मिलेगा। उसके बाद right to freedom of religion ये जो है 25 से लेकर 28 आर्टिकल में मिलेगा। उसका जो नेक्स्ट है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, ये आपको 29 और 30 आर्टिकल में मिलेगा, ठीक है। उसका जो नेक्स्ट है right to constitutional remedy article number 32 में मिलेगा, ठीक है। तो आइए डिस्कशन को हम लोग वन बाय वन करते हैं। राइट टू इक्वलिटी के अंदर जो है, राइट टू इक्वलिटी के अंदर सबसे पहला जो है उसका नाम है इक्वलिटी बिफोर लॉ, ये आर्टिकल नंबर 14 में है, ठीक है। उसका जो नेक्स्ट है आर्टिकल नंबर 15 में, इसमें क्या है? Prohibition of discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। तो ये पूछ सकता है डिस्क्रिमिनेशन जो है कौन सा आर्टिकल में दिया है, तो आर्टिकल नंबर 15 में दिया है। Right to opportunity in matters of public employment, तो एम्प्लॉयमेंट में इक्वलिटी जो है कौन सा आर्टिकल में दिया हुआ है? आर्टिकल नंबर 16 में। एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, ये बहुत बार पूछा है एग्जाम में, ये जो है आर्टिकल नंबर 17 में दिया हुआ है। उसके बाद एबोलिशन ऑफ टाइटल्स, ये जो है आर्टिकल नंबर 18 में दिया हुआ है, तो आपको ये आर्टिकल भी याद रखना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे राइट टू फ्रीडम। इसके अंदर जो आर्टिकल है सबसे पहला उसका वो आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 19। इसके अंदर दिया है protection of certain right regarding speech, यानी बोलने का जो आज़ादी होता है, expression, assembly, association, movement, resident and profession. इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 20, इसके अंदर protection in respect of conviction for offences दिया हुआ है। नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 21, इसमें दिया है protection of life and personal liberty, ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है protection against arrest and detention in certain cases, article number 22 में दिया हुआ है। आगे चलेंगे, इसके बाद नेक्स्ट जो है राइट टू एजुकेशन जो है ये संविधान में नहीं था, इसको बाद में ऐड किया गया था, 2002 में इसको ऐड किया गया था और इसका आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 21 ए। इसमें क्या दिया हुआ है? Article 21 A state that state shall provide free and compulsory education के बारे में दिया है, 6 से 14 जो एज ग्रुप है, ठीक है।
इसका जो नेक्स्ट फंडामेंटल राइट है राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन, इसमें आर्टिकल नंबर 23 में क्या दिया है देख लेते हैं। Prohibition of human trafficking and force labour, इसमें आर्टिकल नंबर 23 में दिया है। नेक्स्ट जो है आर्टिकल नंबर 24 में prohibition of employment of children in any factory, देख सकते हैं जो फैक्ट्री में जो बच्चा काम करते हैं इसके अगेंस्ट में जो आर्टिकल है उसका नाम है आर्टिकल नंबर 24। आगे जो नेक्स्ट आर्टिकल है right to freedom of religion, इसके अंदर सबसे पहला आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 25। इसमें क्या दिया है, इसमें दिया है freedom of conscience and right to profess, practice and propagate one's religious belief. Article number 26 में दिया है freedom to manage religious affairs. उस इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 27, इसमें दिया है freedom from taxation for promotion of any particular religion, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 28, इसमें क्या दिया है, इसमें दिया है freedom from attendance of religious instruction और religious worship in certain educational institution, article number 28 में दिया है। नेक्स्ट जो फंडामेंटल राइट है उसका नाम है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, इसमें दिया है, क्या दिया है देख लेते हैं। आर्टिकल नंबर 29 में दिया है protection of interest of minority. Next article है आर्टिकल नंबर 30, इसमें दिया है right of minority to establish and administer educational institution, article number 30 में दिया है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 31, ये डिलीट हो चुका है, ये आप संविधान में नहीं है। इसमें क्या था, इसमें था राइट टू प्रॉपर्टी, ठीक है, राइट टू प्रॉपर्टी, इसको रिमूव किया गया था 44 अमेंडमेंट करके 1978 ईयर में, तो आपको याद रखना है। राइट टू प्रॉपर्टी अब क्या है, एक लीगल राइट है, ये भी आपको पॉइंट ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट फंडामेंटल राइट है उसका नाम है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी। ये जो है आर्टिकल नंबर 32 में दिया हुआ है और आर्टिकल 32 यूज़ करके कोई भी आदमी सुप्रीम कोर्ट में अप्रोच कर सकता है रिट फाइल करने के लिए, और हाई कोर्ट में अप्रोच करने के लिए आर्टिकल नंबर 226 यूज़ किया जाता है। आर्टिकल 32 को बी आर अंबेडकर ने बोले थे heart and soul of the Indian constitution, यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 32, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे रिट। रिट रिट कितना टाइप का होता है, पांच टाइप का होता है। सबसे पहला जो है उसका नाम है हेबियस कॉर्पस, नेक्स्ट है मैंडमस, नेक्स्ट है सर्सरी और नेक्स्ट है प्रोहिबिशन और नेक्स्ट है कोरेंटो। आपको बस नाम याद रखना है और ज़्यादा से ज़्यादा इसके बारे में पूछ सकते हैं तो यहाँ से मीनिंग पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डीपीएसपी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.